Ram Mandir पर Digvijay ने उठाए सवाल, सतना में बोले जहां मस्जिद थी वहां क्यों नहीं बनाया मंदिर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
राम के दर्शन के लिए न हमें जल्दी न निमंत्रण की जरूरत। अपने बयानों के कारण हमेशा सुर्खियों में रहने वाले प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh ने राम और धर्म की बात करने वाली भाजपा पर धर्मशास्त्र की मान्यताओं को दरकिनार करने के आरोप लगाए हैं। रीवा में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने के बाद भोपाल वापसी के लिए बुधवार को देर रात सतना पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें राम के दर्शन के लिए ना तो कोई जल्दी है और ना ही किसी निमंत्रण की आवश्यकता। भगवान राम में हमारी आस्था है। वैसे भी धर्मशास्त्र में मान्यता है कि निर्माणाधीन मंदिर में कोई प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती। जब मंदिर पूरी तरह बन जाएगा तब हम जाएंगे और दर्शन करेंगे। Digvijay ने भाजपा पर धर्मशास्त्र की मान्यताओं को दरकिनार करने के आरोप लगाते हुए कहा कि इस कार्यक्रम में ना तो कोई शंकराचार्य जा रहे हैं और ना ही रामानंद संप्रदाय के संत जा रहे हैं। विहिप संघ और पीएम नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से ये आयोजन रचा है उसमें कोई राजनीतिक दल भी शामिल नहीं हो रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री ने एक और सवाल उठाते हुए कहा कि कई दशक पुराने मंदिर के मामले में जब सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला दे दिया तो फिर आखिर ये मंदिर उस जगह पर क्यों नहीं बनाया जा रहा जहां मस्जिद थी और जिसे रामलला का जन्मस्थल बताया जाता है। कई दशकों पुराना विवाद भी तो इसी बात को लेकर था, तब मंदिर उस भूमि पर क्यों बनाया जा रहा है जिसका अधिग्रहण पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गवासी नरसिंह राव ने किया था। दिग्गी ने कहा कि भाजपा संघ और विहिप ने निर्मोही अखाड़ा का अधिकार छीना है। उन्होंने कहा जब मंदिर पूरी तरह बन जाएगा तब वे दर्शन करने अयोध्या जाएंगे। बता दें कि मंगलवार को विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल होने आए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा था कि कांग्रेस ने बड़ी बेशर्मी के साथ लिखित में मंदिर प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव का निमंत्रण ठुकराया है। कांग्रेस के भाग्य फूट गए हैं। उसने दुनिया भर के हिंदुओं का अपमान किया है। इसके लिए कांग्रेस नेतृत्व को माफी मांगनी चाहिए।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.